हेलो फ्रेंड्स, इस video में हम लोग ntpc से संबंधित नए update के विषय में देखेंगे, ठीक है। और ये update अभी कुछ हाल ही के दिन में Railway Railway के ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि इस ये update में क्या दिया गया था, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Railway का ntpc का Exam जो है जो वो सात चरण में लिया गया था, ठीक है। और उसका रिजल्ट जो है पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस को दिया गया था, ठीक है, ठीक है, पंद्रह जनवरी 2022 को प्रकाशित किया गया था। लेकिन इसमें जो है इस रिजल्ट में काफ़ी विवाद बना गया, बन गया था। उसके cbt 1 का रिजल्ट जारी किया था, तो cbt 1 में जो है प्रत्येक लेवल वाइज का रिजल्ट जारी किया था, ठीक है। जैसे level two, level three, level four, level five, level six, प्रत्येक लेवल वाइज रिजल्ट जारी किया गया था, जिसके वजह से छात्र जो थे बहुत ही काफ़ी आक्रोशित थे, ठीक है। तो इसके बाद जो है कभी कई जगह पे झड़प हुआ था और उसके बाद रेल मंत्रालय ने फिर से और खुद रेल मंत्री साहब अश्विनी वैष्णव साहब जो थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उसमें उन्होंने एक निर्णय लिया कि जो ntpc का cbt 1 का रिजल्ट है वो और तत्काल जो है स्थगित कर दिया गया था और एक कमेटी गठित करने की बात कही थी। और वो, वो कमेटी जो है वो स्टूडेंट के साथ स्टूडेंट से समस्या के विषय में भी डिस्कस किया गया था और वो तारीख दिया गया था सोलह फरवरी, ठीक है। यानी सोलह फरवरी तक स्टूडेंट अपना समस्या बता सकते हैं कि क्या, ठीक है। तो अभी तक जो है जो सवाल जवाब हुए थे उसका कुछ update जो है अभी आया है, ठीक है। तो उसके विषय में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या update आया है, ठीक है। तो चलिए अब लोग हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ चलेंगे। तो देखिए ये, ये ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है, ठीक है। ये जो है ये अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस को प्रकाशित हुआ था, ठीक है। आप जाकर देख सकते हैं। तो अट्ठाईस जनवरी को ये प्रकाशित किया गया है, ठीक है, अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस को। तो देखिए इसमें जो है कुल चौदह प्रश्न का जवाब दिया गया है, ठीक है। तो अब देखिए इसको बारी बारी से देखेंगे कि क्या देना है। देखिए पहला पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि what is RRB, मतलब आरआरबी क्या है, ठीक है। और what is it role and function, मतलब ये आरआरबी जो है ये कैसे कार्य करती है। तो देखिए रेलवे बोर्ड की तरफ से जवाब दिया गया है कि रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड, यानी इसका फुल फॉर्म जो होता है आरआरबी का फुल फॉर्म, ये एक function under railway requirement board functions under the ministry of railway, मतलब ये जो है एक रेल, रेल मंत्रालय के मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करने वाली एक संस्था है और ये रेल मंत्रालय जो है भारत सरकार के अधीन में होता है, ठीक है। और उसके आगे देखिए लिखा हुआ है कि it is responsible for requirement the group C staff, मतलब देखिए यहाँ क्लियरली कहा गया है कि ये जो है मतलब आरआरबी जो है ग्रुप सी स्टाफ को, को भर्ती के लिए जिम्मेवार होता है, ठीक है।
उसके बाद देखिए दिया हुआ है कि there are 21 RRB in the country, मतलब भारत में 21 आरआरबी है, मतलब 21 आरआरबी बोर्ड है, ठीक है। और प्रत्येक बोर्ड में यानी each RRB has a chairman, मतलब प्रत्येक बोर्ड में एक चेयरमैन होता है एंड ए मेंबर सेक्रेटरी, मतलब एक सेक्रेटरी होते हैं और assistant secretary and supporting and non gazetted, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन तो इनका ये था, ठीक है, कि आरआरबी क्या है। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था कि requirement done earlier by RRB. दूसरा सवाल से देखिए यहाँ पर, यहाँ से महत्वपूर्ण सवाल है कि यहाँ पूछा जा रहा है कि requirement done earlier by RRB, मतलब आरआरबी जो है अभी तक कितनी नियुक्तियां की है। तो इसके संदर्भ में देखिए आरआरबी क्या कहती है कि RRB have notified two lakh eighty three thousand seven hundred four seven vacancy since twenty eighteen, मतलब 2018 तक वो दो लाख सत्तासी तिरासी हजार सात सौ तैतालीस रिक्तियों को अधिसूचित कर दिया गया है और लगभग एक दशमलव तीन दो लाख कैंडिडेट्स को वो नौकरियां दी गई, इसमें दिया गया है, ठीक है। और शेष की नियुक्तियां प्रोसेस में चल रही है, ठीक है। और देखिए आगे क्या लिखा है, आरआरबी यहाँ गलती दे दिया है, आरआरबी होगा। आरआरबी है conduct CBT for about four crore candidate in last the three and half year COVID nineteen pandemic, मतलब आरआरबी जो है शेष की नियुक्ति कोविड के खतरे के बावजूद भी जो है लगभग चार करोड़ अभ्यर्थियों को साढ़े तीन वर्ष में, ठीक है, three and half half year, साढ़े तीन वर्ष में प्रमुख रूप से वो आयोजित कर, कर रही है, ठीक है। तो यहाँ तो देखिए दूस-, दूसरा सवाल समझ गए। अब देखिए तीसरा सवाल पूछा गया स्टूडेंट की तरफ से कि why requirement is conduct with two stage computer based test. देखिए ये इंपॉर्टेंट सवाल पूछा कि पूछा गया था कि सीबीटी में नियुक्तियां दो स्तर पर क्यों होती है। तो देखिए इसके जवाब में दिया गया है कि in case is number of candidate who have applied against the notification, notification are large in number and are more than or 1 crore, then it's advisable to conduct CBT in two stage with first stage begin use to screen the candid-, candidates for second stage and second stage CBT conduct with limited conduct candidates so that extensive normalize is not involved and the final merit is। तो देखिए इसमें जो सवाल पूछा गया था कि दो स्तर पर क्यों होता है, तो उसके जवाब में कह रहा है कि ऐसी परिस्थिति में जब अभ्यर्थियों की संख्या एक करोड़ या एक करोड़ से अधिक हो जाती है तो सलाह दिया जाता है कि उसे cbt 2 तक ले जाना चाहिए, ठीक है। cbt 2 1 में यानी पहले स्तर पर स्क्रूटनी होती है और पहले स्टेज में चयनित अभ्यर्थियों को दूसरे स्टेज में मौका दिया जाता है और इससे मिलने वाले परिणाम जो है वो मतलब रेलवे बता रही है कि इससे जो है वो काफी पारदर्शिता हम दिखाते हैं, ठीक है। देखिए चौथा सवाल पूछा गया था कि what is the basis of shortlisting candidate for second stage CBT. तो यानी देखिए इसका हिंदी ये हो, ये हुआ कि सीबीटी के दूसरे स्तर के लिए अभ्यर्थियों को किस आधार पर चयन किया जाता है। इसके जवाब में देखिए Railway क्या जवाब दे रही है कि as per railway requirement board manual of 2015 candidate 10 time of notified vacancy are to be called for second CBT NTPC. ठीक है, तो देखिए यानी कह रहा है कि 2015 के मतलब एनटीपीसी के एनटीपीसी के लिए आरआरबी के 2015 के मैनुअल के अनुसार रिक्तियां के मतलब जितने जो जितने रिक्तियां थे होते थे रिक्तियां के 10 गुना जो है दूसरे स्तर सेकंड स्टेज के लिए बुलाया जाता था। ठीक है, किसके अनुसार? 2015 के मैनुअल के अनुसार। ठीक है, और ये बात जो है वो 2010 में देखिए जो सी ई एन टू टू मतलब सी ई एन दो दो हज़ार दस इसमें भी लागू किया गया था, और सी ई एन फोर दो हज़ार दस यानी जो टेन प्लस टू के लिए था इसमें भी दस गुना वो बुलाए थे, ऐसा Railway का कहना है। ठीक है, लेकिन जो है पहली बार C E N three two thousand fifteen यानी 2015 में पहली बार उन्होंने जो है 15 गुना बुलाया। अब देखिए आगे पांचवा सवाल किया गया था कि how many candidate are shortlisting for second stage CBT for NTPC exam. यही सबसे महत्वपूर्ण सवाल था और इसी के लिए बवाल भी बना था कि इसमें देखिए क्या कह रहा है कि how many candidates are shortlisted for second stage CBT for CBT NTPC exam, मतलब कितने कैंडिडेट को बुलाया गया है। ये वर्तमान का सीबीटी जो सी सी ई एन दो टू थाउजेंड नाइनटीन है, जो जिसके लिए जिसका रिजल्ट अभी 15 जनवरी को आया है, उसमें कितने बुलाया गया है। ठीक है, तो उसके लिए देखिए उसका जवाब क्या कह रहा है, for C E N one two thousand nineteen the first stage CBT has been made is hand is has been prescribed in the in the CEN that candidates 20 time the notifi-, notified vacancy will be called for second stage CBT so that acquired candidate are given opportunity for appear in second stage CBT after screening throughout first stage CBT। देखिए इसमें क्लियर से कह दिया है कि, कि CEN 2019 में जो है दूसरे स्तर के लिए वैकेंसी के लिए वैकेंसी के 20 गुना का चयन किया गया है और यह सभी पहले यह सभी पहले सीबीटी में सफल हुए हैं। ठीक है, और ये कॉमन रिजल्ट दिया गया है। ठीक है, तो देखिए, आप देखिए अगला सवाल जो पूछा गया था कि short listing should be done for seven lakh candidates not seven lakh roll number. देखिए यही विवाद जो है सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है, ठीक है। इस चीज इसको देखिए, इस पे आपका Railway का क्या जवाब है ये, और ये अभी हाल फिलहाल में जवाब आया है कि इसमें सवाल कह रहा है बच्चा, कोई भी स्टूडेंट सवाल कर रहा है कि शॉर्ट लिस्टिंग जो है वो सात लाख अभ्यर्थियों की होनी चाहिए, ना कि सात लाख रोल नंबर के लिए। तो देखिए इसमें देखिए Railway क्या जवाब दे रही है, was is maintained the seven lakh candidate will get shortlisted for second stage CBT. मतलब इसमें कहीं यह उल्लेखित नहीं है कि सात लाख अभ्यर्थियों को दूसरे चरण के लिए चयनित किया जाएगा। Since a second and stage consist for of CBT of five different level, देखिए फाइव डिफरेंट लेवल जिसके विषय में हम पहले भी बताए, and a candidate can be shortlisted for more than one level as per eligibility, ठीक है। Merit and option, the list of seven lakh roll number will have some names appearing in more than one list, ठीक है। देखिए यहाँ पर भी क्लियर कह दिया है कि दूसरे स्टेज में पांच लेवल पर परीक्षा होनी थी, इसी कारण एक अभ्यर्थी को कई लेवल पर चयनित हुए हैं और इस क्रम में उसका कई जगह नाम आया है। तो यहाँ पर एकदम क्लियर से कह दिया है कि सात लाख जो है, सात लाख कैंडिडेट को नहीं, मतलब अभ्यर्थी को नहीं लाए हैं, सात लाख जो है वो रोल नंबर को ही हम लिए हैं, ठीक है। और ये बात पर अभी भी कायम है Railway, ठीक है। अब देखिए आगे क्या सवाल कर रहा है, आगे सवाल कर रहा है कि आरआरबी, अगला सवाल किया है कि RRB have shortlisted candidate only four and five time four of notified vacancy. मतलब इसमें कह रहा है कि आरआरबी ने वैकेंसी के चार पांच गुना को ही शॉर्टलिस्टेड किया और ऐसा क्यों किया है। तो देखिए इसमें Railway क्या जवाब दे रहा है कि the shortlisting has been done level post wise as the rate of twenty time notified vacancy as elaborated in para thirteen of notification. देखिए आपका जो नोटिफिकेशन दिया हुआ होगा उसका पैरा थर्टी का हवाला देते हुए वो कह रहे हैं कि इसमें शॉर्टलिस्टिंग लेवल और पोस्ट के अनुसार ही की गई है और यह अधिसूचित सीट से बीस गुना है। और इसमें जो है, और इसके आगे देखिए क्या कह रहा है कि इसमें जो है पैंतीस हजार दो सौ इक्यासी पदों के आलोक में सात लाख पाँच हजार चार सौ छियालीस रोल नंबर को शॉर्टलिस्टेड किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखिए क्लियर किया गया है कि सात लाख पाँच हजार चार सौ छियालीस रोल नंबर को ही क्लियर किया गया है, ठीक है। तो मतलब Railway अभी भी जो मान रही है कि वो सात लाख रोल नंबर को दिए हैं और वो हम जायज दिए हैं, क्योंकि हवाला देखिए क्या दे रहा है पैरा थर्टीन। देखिए आठवां सवाल किया गया था कि देखिए क्या गया कि ten candidates use to fight for one post, now one candidate will fight for ten post. इसमें मतलब पूछा गया था कि पहले ऐसा होता था कि दस कैंडिडेट जो है एक पोस्ट के लिए लड़ते थे, लेकिन अब जो है दस पोस्ट के लिए एक कैंडिडेट लड़ा जा रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखिए इसके जवाब में Railway क्या कह रही है, thirty five thousand two hundred eighty one distinct candidate will be selected and one candidate will be appointed against only one post depending upon merit and performance. Hence no post will remaining vacant. तो देखिए इसमें क्या कह रहा है कि इसमें Railway कह रहा है कि फाइनली जो है अंत में पैंतीस हजार दो सौ इक्यासी कैंडिडेट ही सिलेक्टेड होंगे और एक पोस्ट के लिए एक कैंडिडेट ही सिलेक्ट होंगे, ठीक है। और इतना जो है थर्टी फाइव पैंतीस हजार दो सौ इक्यासी पद जो है जो कि वो वैकेंसी था वही मतलब उसके लिए एक कैंडिडेट के लिए ही एक जगह पे जाएंगे। और देखिए अंतिम में और क्या दावा कर रहे हैं कि, कि no post will be remain vacant, मतलब कोई भी पद खाली नहीं रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए Railway ये भी दावा कर, कर रही है कि एक पद के लिए यहाँ पर अंत में एक ही एक पोस्ट के लिए एक ही लड़के को भेजा जाएगा और कोई पोस्ट भी हमारा खाली नहीं रहेगा। कि नम्मा सवाल क्या पूछा गया था कि नम्मा सवाल पूछा गया था कि graduate candidate are getting undue benefit of becoming eligible for both graduate and ten plus two level post. Had there been different notification for graduate and ten plus two level post as used to be done earlier, there they would have to succeed in two different exam. मतलब यहाँ देखिए इसमें पूछा गया था कि पहले देखिए कहा गया कि ग्रेजुएशन लेवल के जो कैंडिडेट होते हैं उनको टेन प्लस टू में मिला देने से ग्रेजुएशन वाले को डबल फायदा हो जा रहा है, ठीक है। और इसी के लिए विवाद भी बना था, ठीक है, कि ग्रेजुएशन लेवल वाले को डबल डबल जगह पर फायदा हो रहा है। तो उसमें पूछा गया था कि, कि आप ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि टेन प्लस टू के लिए अलग से वैकेंसी देते हैं और ग्रेजुएशन लेवल के लिए अलग से, मतलब succeed to in two different exam, यानी दो अलग अलग एग्जाम। तो देखिए इसके विषय में Railway क्या कर रही है कि the integration of requirement of for, for graduate and ten plus two level post have been done to save time, energy and effort which has been proved useful during COVID-19 pandemic. Also, standards of CBT 1 have been kept of ten plus two level so as to not to put disadvantage to ten plus two level student, and it is only in CBT 2 that standards will be different across level. तो देखिए इसमें क्या कह रहा है कि, कि कोविड नाइन्टीन के वजह से स्नातक और मतलब ग्रेजुएशन और टेन प्लस टू को मिला देना पड़ा था। और क्योंकि इससे हमारा क्या हुआ कि समय, ऊर्जा और प्रयास का बचत हुआ, ये Railway का कहना है, ठीक है। और उसके आगे कह रहा है कि प्रथम चरण की परीक्षा में केवल इंटर लेवल रखा गया था, लेकिन जब दूसरे चरण की परीक्षा होगी यानी cbt 2 जब होगा तो उसमें क्या होगा कि डिफरेंस लेवल होगा, मतलब ग्रेजुएशन के लिए अलग लेवल होगा और इंटर के लिए अलग लेवल से सवाल, सवाल होंगे, ठीक है। मतलब इसमें क्लियर कर दिया है कि, कि cbt 1 में जो है उसमें जो इंटर स्तर से रखा गया था, ठीक है, ताकि दोनों एलिजिबल हो जाए हो। और जब cbt 2 होगा तो उसके लिए इंटर के लिए अलग सवाल होंगे, अलग लेवल रखा जाएगा और ग्रेजुएशन के लिए अलग लेवल रखा जाएगा, ठीक है। अब देखिए दसवां सवाल क्या पूछ रहा था, दसवां सवाल पूछ रहा है कि what is railway done for protesting candidates against NTPC result, मतलब छात्रों के प्रदर्शन के बाद Railway ने क्या किया। तो उसके जवाब में कह रहा है कि railway have postpone the second stage CBT of NTPC and first stage CBT of level 1। A high power committee comprising senior officer has been formed to look into the concern and doubt rising by candidate in regard to the result of first stage camp, ठीक है। तो इसमें क्या कर रहा है कि जो सवाल पूछा गया था कि जो छात्र प्रदर्शन के बाद जो है Railway ने क्या किया, तो उसने तत्काल करा है कि तत्काल तो ntpc के सेकेंड स्टेज का एग्जाम जो है पोस्टपोन कर दिए हैं और cbt 1 यानी प्रथम लेवल का भी जो रिजल्ट आया था उसको भी स्थगित कर दिए हैं। और इसके लिए बाद एक बड़ी अधिकारी मतलब high power comprising senior officer, जो बड़ी अधिकारी जो है वो एक हाई पावर कमेटी गठित करेगी और यह कमेटी छात्रों की समस्या को लेकर, मतलब यहाँ क्लियर किया गया है कि डॉट राइज्ड बाय कैंडिडेट, मतलब छात्रों की समस्या को लेकर ये इसका निराकरण करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद ग्यारहवां नंबर में देखिए सवाल पूछा गया था कि how can student lodge their grievance to the committee, मतलब इसमें पूछा गया है कि इसमें कहा गया है कि छात्र कमेटी के समक्ष अपनी बात को कैसे रखेंगे। तो देखिए इसके एवज में Railway कह रही है कि candidate can submit concern using link, ये लिंक दिया हुआ है, ठीक है, and available on RRB website, प्रत्येक आरआरबी के वेबसाइट पे ये लिंक मौजूद है, ठीक है। और इस पर जो है वो अपनी बात को रखे हैं। और इसके अतिरिक्त the candidate can also loaded their concern the suggestion of to the committee for following email ID. देखिए ईमेल आईडी जो है उनका जो कमेटी का एक ईमेल आईडी का भी प्रोवाइड किया गया है कि इस पर भी आप, उम, हमें सजेस्ट कर सकते हैं, छात्र या छात्र हो या शिक्षक हो या कोई भी विशेषज्ञ हो, वो कह रहे हैं कि Railway हमको सजेस्ट कर सकती है, ठीक। उसके बाद देखिए क्या कह रहा है कि ऑल कर्म और chairperson of RRBs have also been directed to receive the grievance of candidates. Outreach camp, outreach camp are being organized of at various zonal and divisional high quarter headquarter all over country to faculty loading of concern. मतलब इसके बाद देखिए क्या, क्या कर रहा है कि आरआरबी के सभी चेयरमैन अपने अभ्यर्थी के ग्रीवांस लेने के लिए निर्देश दिया गया है। ठीक है, आरआरबी को चेयर, हर एक आरआरबी के चेयरमैन को दे दिया गया है, मतलब वो क्या क्या निर्देश दिया गया है। इसके अलावा जोनल लेवल और डिविजनल लेवल, जोनल लेवल और डिविजनल लेवल में भी ये शिविर का शिविर का आयोजन किया जाएगा। उसके बाद देखिए, देखिए उसके बाद अगला सवाल क्या कर रहा है कि what is the last date of registering grievancing of the committee. देखिए यहाँ पूछ रहा है, कह रहे थे कि लास्ट डेट जो है वो सजेस्ट करने का क्या है, कौन सा डेट है। तो इसमें देखिए Railway बता रही है कि candidate are given three week time up to thirteen sixteen February two thousand twenty two to submit the concern. मतलब इसमें देखिए क्लियर कर रही है कि सोलह फरवरी 2022 तक जो है कैंडिडेट जो है अपना समस्या बता सकते हैं, अपना सुझाव दे सकते हैं, कैंडिडेट हो या फिर कोई शिक्षक या फिर। इसके बाद देखिए क्या सवाल पूछा गया कि what is the timeline for the committee to address the grievance. मतलब कमेटी के पास समय सीमा कितना है कि एड्रेस, मतलब शिकायतों के एड्रेस करने के लिए कमेटी का समय सीमा क्या है, ये सवाल पूछा गया। तो इसके एवज में सर Railway जो है जवाब दे रही है कि आरआरबी जो है जवाब दे रही है कि the committee after examining this concern will submit their recommendation by four March fourth March twenty twenty two. मतलब कमेटी जो है वो इन सारे ग्रीवांस और कंसर्न को जो सबमिट किया गया है और जो रिकमेंडेड किया गया है उसको जांच करके अपना सिफारिश जो है वो 4 मार्च 2022 को प्रस्तुत करेगी। ठीक है, उसके बाद देखिए सवाल पूछा गया था कि why has there been delay in recruitment process, मतलब रिक्वायरमेंट प्रोसेस में इतना देरी क्यों हुआ और क्यों हो रहा है। ठीक है, तो देखिए इसके एवज में आरआरबी का जो जवाब है कि the recruitment process has got delay due to COVID nineteen pandemic since March 2020 and various restriction impose imposed and on their account by various states. The capacity that they can be until for CBT has also got impact because of social distancing norm, norm leading to increase in number of shift. First stage CBT of CEN जो हमारा एग्जाम है इन्वॉल्व 133 शिफ्ट। मतलब उसमें कह रहा है कि Railway जवाब दे रही है कि कोविड 19 के वजह, पेंडेमिक के वजह से इतना देरी हुआ, क्योंकि विभिन्न राज्य में कोविड पेंडेमिक के कारण जो है अलग अलग राज्य में अलग अलग कोविड मतलब अलग अलग सोशल डिस्टेंसिंग, अलग अलग मतलब एक तरह से रिस्ट्रिक्शन के का सामना करना पड़ा था और इसी वजह से cbt 1 जो है फर्स्ट स्टेज का जो एक पहला एग्जाम जिसका रिजल्ट आया है वो जो है वो एक कुल 133 शिफ्ट में मतलब संपन्न हुआ था, इसी वजह से इतना देरी हुआ। तो इस ये था मतलब जो कुल 14 सवाल किया गया था और 14 सवाल का जवाब इस तरह से Railway ने दिया है। ठीक है, तो इसके आगे जो भी update होगा फिर हम बताएंगे।